हेलो गाइस, आज की इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Consistency Test of Cement। तो Consistency टेस्ट क्या होता है Cement का और इसको हम लोग क्यों करते हैं, इसका क्या बेनिफिट्स है अगर इसको करेंगे तो, और अगर नहीं करेंगे तो क्या डिमेरिट्स होगा। तो इसके रिगार्डिंग हम लोग इस लेक्चर में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें Consistency टेस्ट होता क्या है। अगर कहीं पर हमको Cement का यूज करना रहता है, जैसे कहीं पर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो वहाँ पर हम लोग कंक्रीटिंग करेंगे, मोटर बनाएंगे। इसके बाद जैसे ब्रिक्स का कंस्ट्रक्शन करना है, ब्रिक्स वर्क्स करना है, ब्रिक्स का ज्वाइंट करना है, तो क्या होता है कि Cement में कितना वाटर का रिक्वायरमेंट होगा, मीन्स Consistency टेस्ट से ही हम लोग निकालते हैं। और अगर हम लोग निकालें कि इनिशियल सेटिंग टाइम क्या होगा, फाइनल सेटिंग टाइम क्या होगा, कितना वाटर का रिक्वायरमेंट होगा, तो उसके लिए हम लोग Consistency Test of Cement करते हैं। और इसको करने के लिए एक मेथड्स होता है, एक एपरेटस होता है जिसका यूज हम लोग करते हैं। तो उस एपरेटस और उस मेथड का नाम है विकाट्स एपरेटस। तो विकाट्स एपरेटस से हम लोग Consistency टेस्ट करते हैं। और क्यों करते हैं आपको बता दें कि अगर कहीं पर हम लोग कंक्रीटिंग वर्क कर रहे हैं तो हम लोग तो सारा कुछ अमाउंट निकाल लेते हैं कि Cement 50 बैग लगेगा, एग्रीगेट 1 सी एफ टी लगेगा, ब्रिक्स इतना लगेगा, रेनफोर्समेंट इतना लगेगा, तो ये सब सारा निकाल लेते हैं। बट हम लोगों के पास जहाँ पर वाटर का स्कार्सिटी रहता है तो इस वाटर का डाटा एग्जैक्ट नहीं रहता है, तो हम लोगों को मालूम नहीं रहता है। और जो लोकल मेसन रहता है उन लोग ये सारा कैलकुलेट कर देता है, एस्टिमेट कर देता है कि कितना Cement, कितना गिट्टी, कितना बालू लगेगा। Cement, sand, aggregate and reinforcement का आसानी से कैलकुलेशन हो जाता है, लेकिन वाटर का कितना रिक्वायरमेंट पड़ेगा जब हम लोग कंस्ट्रक्शन वर्क करेंगे और जब कंक्रीटिंग करेंगे, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, Consistency टेस्ट करते हैं। और इनिशियल सेटिंग टाइम, जैसे अगर Cement को हम लोग यूज कर लिए, वाटर के साथ रिएक्ट करा दिए और वो स्ट्रेंथ गेन कर लिया Cement, तो इसका सेटिंग टाइम होगा कितना, इनिशियल सेटिंग टाइम कितना होगा एंड फाइनल सेटिंग टाइम कितना होगा, उसको हम लोग कैलकुलेट करने के लिए Consistency टेस्ट करते हैं। तो जब भी हम लोगों को वाटर Cement रेशियो निकालना आता है, मीन्स कि इतना Cement हम लोग यूज कर रहे हैं, इतना एग्रीगेट यूज कर रहे हैं, इतना सैंड यूज कर रहे हैं और इतना रिइंफोर्समेंट एरिया में यूज कर रहे हैं, तो कितना वाटर रिक्वायरमेंट होगा, उसी के लिए हम लोग Consistency टेस्ट करते हैं। और मेन पर्पस है Consistency टेस्ट करने का initial setting time and final setting time of cement। तो आपको समझ में आ गया होगा कि consistency, Consistency टेस्ट क्या होता है और ये क्यों करते हैं, इससे क्या बेनिफिट्स है। तो चलिए अब हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं Consistency Test of Cement।
This test is conducted to determine the percentage of water required for preparing cement paste of standard consistency for other test setting time. Soundness and compressive strength test is performed with the help of Vicatt's apparatus, which consists of a plunger having 10 millimeters diameter and uh, 40 millimeters length. The Vicat's apparatus determined the initial and final setting time and normal consistency of cement. तो इसमें कहा गया है कि परसेंटेज ऑफ वाटर, कितना वाटर लगेगा। जैसे अगर हम लोग हंड्रेड परसेंट कुछ यूज कर रहे हैं तो उसमें वाटर का कितना रेशियो रहेगा, जैसे ट्वेंटी परसेंट होता है, थर्टी परसेंट होता है। तो जब भी अगर Consistency टेस्ट में हम लोग वाटर का रिक्वायरमेंट निकालते हैं तो वो होता है thirty percent, twenty five to thirty five percent होता है। जैसे अगर हम लोग cement fifty K G, aggregate fifty K G use कर रहे हैं, सैंड फिफ्टी के जी यूज कर रहे हैं एज ए मास, तो इसका थर्टी परसेंट जो वेट होगा वो क्या होगा, वाटर का। तो थर्टी परसेंट टोटल का थर्टी परसेंट वेट वाटर का रिक्वायरमेंट होगा। तो हम लोग अब डिटेल्स में लैंग्वेज में देखते हैं। This test is conducted to determine the percentage of water required for preparing cement paste of standard consistency for other test. Setting time, soundness and compressive strength test is performed. तो जब भी हम लोग Consistency टेस्ट करते हैं तो वाटर कितना रिक्वायर्ड होगा cement पेस्ट को प्रिपेयर करने के लिए स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी के फॉर्म में, तो इसीलिए हम लोग Consistency टेस्ट करते हैं। और ये भी हम लोग बोल सकते हैं कि सेटिंग टाइम और साउंडनेस टेस्ट करने के लिए हम लोग Consistency टेस्ट करते हैं, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट करने के लिए भी Consistency टेस्ट किया जाता है। बट मेन पर्पस जो है Consistency टेस्ट करने का, Consistency टेस्ट का, वो है वाटर का requirement, percentage of water requirement and initial and final setting time of cement. तो इसमें जो यूज किया जाता है अपरेटस, कैसे किया जाता है, विकाट्स अपरेटस से किया जाता है और उस अपरेटस का नाम है विकास अपरेटस, और इसी के थ्रू Consistency टेस्ट किया जाता है। तो इसमें प्लंजर होता है जो कि टेन एम एम डायमीटर का होता है एंड फोर्टी एम एम लेंथ का होता है, जो कि उसमें हम लोग cement को रख करके और उसको कंप्रेस करते हैं, जैसे भी चेक होता है लेबोरेटरी में। The Vicatt's apparatus determines the initial and setting time and normal consistency of cement. और विकास अपरेटस जो होता है उसी से कंसिस्टेंसी चेक करते हैं हम लोग, initial and final setting time.
नेक्स्ट पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है और इसके रिगार्डिंग जानना बहुत ज़रूरी है। तो जब भी Cement का क्वांटिटी होता है एंड सैंड का क्वांटिटी होता है, एग्रीगेट का क्वांटिटी होता है, तो जब हम उसको मिक्स करते हैं, उसको पेस्ट बनाते हैं, तो उसका 25 टू 35%, अभी हमने कुछ देर पहले बताया कि आप 30% यूज कर सकते हो, उसका जितना भी अमाउंट यूज करो उसका 30% वाटर रिक्वायरमेंट होता है। In order to make a cement paste of normal consistency the percentage of water varies from 25 to 35%। तो 25 से 35% तक आप वाटर यूज कर सकते हैं, वाटर का रिक्वायरमेंट होता है Cement के पेस्ट को बनाने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है, in order to perform the initial setting time test by water is added to the cement at the rate of 0.85 P. P क्या है हमारा? परसेंटेज ऑफ वाटर है। तो जब भी अगर हम लोग setting, initial setting time water cement में जब वाटर ऐड करते हैं तो उसका रेट जो होना चाहिए वो 0.85 P by weight of cement, where P is the percentage of water required for normal consistency paste. Next point है, in order to perform the soundness test the cement paste is prepared by adding water to the cement at the rate of 0.723 by weight, where P is 0.7 P to 3 P by weight of cement, where P is the percentage of water required for normal consistency paste. तो अगर हम लोग साउंडनेस टेस्ट करते हैं तो 0.72 पी रहता है, मीन्स यहाँ पर थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, 0.72 पी। ये किसके लिए होता है? जब साउंडनेस टेस्ट हम लोग करते हैं तो वाटर का जो रेट होता है Cement पेस्ट बनाने के लिए तो वो 0.72 पी होता है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, in order to perform the consistency test the cement paste is prepared by adding water at the rate of P plus 3% of water, where P is the percentage of water required for normal consistency paste. अगर हम लोग कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं, कंप्रेसिव टेस्ट करते हैं Cement का, तो उसमें वाटर का जो रिक्वायरमेंट होता है P plus 3%, P क्या है? परसेंटेज ऑफ वाटर है। नेक्स्ट पॉइंट है, the initial setting time of ordinary and rapid hardening cement should not be less than 30 minutes and final setting time of cement should not be less than 10 hours. जो इनिशियल सेटिंग टाइम होता है Cement का, अगर आपको किसी शेप एंड साइज में डालना है तो वो आप 30 मिनट्स तक ही उसको इधर से उधर कर सकते हैं। लेकिन जो फाइनल सेटिंग टाइम होता है, मीन्स अगर उस पर लोड भी हम डाल देते हैं तो उतना डिफेक्ट नहीं पड़ता है, तो वो 10 आवर्स होता है। मीन्स शुरुआती टाइम जो होता है Cement को सेट करने का वो 30 मिनट होता है और फाइनल सेटिंग जो होता है, इसके बाद Cement को आप रीशेप एंड रिसाइज नहीं कर सकते, तो वो क्या है, टेन आवर्स है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि Consistency टेस्ट क्यों करते हैं Cement का और कैसे करते हैं। तो अगर आपने Cement का बहुत ऐसा टेस्ट है जो कि नहीं देखा है, जैसे आपको बता दें कि Fineness test है, इसके बाद साउंडनेस टेस्ट है, compressive strength test, tensile strength test, तो ये हमारे प्लेलिस्ट में आपको आसानी से मिल जाएगा, आप देख सकते हैं जा कर के। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।